हाईकोर्ट ने एक मामले में सुनवाई करते हुए कहा है कि संविधान के अनुच्छेद 21 में व्यक्ति के जीने के अधिकार के साथ ही उसकी न्याय तक पहुंच भी शामिल है। मामले में ब्रू कॉफी, जो कि कॉफी बनाती है, उसके खिलाफ पेश खाद्य अधिकारी के परिवाद को भी हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। दरअसल खाद्य अधिकारी ने ब्रू कंपनी का सैंपल किया और उसे अमानक पाया, जिस पर अधिकारी ने कंपनी के खिलाफ परिवाद दायर किया और जांच के लिए सैंपल भेजा। एक साल तक जांच चली और अमानक पाया गया। इस बीच कंपनी ने हाई कोर्ट में याचिका दायर कर कहा कि सैंपल लेने के बाद से एक साल बाद प्रिंटेड डेट एक्सपायरी हो गई, जबकि नियम यह है कि जिसके ऊपर आरोप है वह उस सैंपल की रिपोर्ट को दूसरे सेंट्रल लैब में जांच करा सकता है। धारा के अधिकार होने के बाद भी आरोपी को उससे वंचित होना पड़ा। अपने अधिकार से वंचित होने के खिलाफ कंपनी ने हाई कोर्ट को याचिका दायर की। हाईकोर्ट ने सुनवाई के बाद खाद्य अधिकारी द्वारा देरी से दायर परिवाद को खारिज कर दिया है। साथ ही कोर्ट ने कहा है कि धारा तेरह दो खाद्य अपमिश्रण अधिनियम 1956 का प्रावधान है, बंधनकारी है। या खाद्य अधिकारी द्वारा इस अधिकार से आरोपी को वंचित किया जाता है तो सजा नहीं दी जा सकती। परिवाद जार पाँच रखना न्याय की मंशा के विपरीत होगा।